नमस्कार दोस्तों में अंदरजीत आज हम सोशल के कुछ चुनिंदा कोशन करेंगे जो कि अभी तक एक्जाम में पूछा गया है इसको हम टोटल दो सेट में आपको देंगे पहले सेट में पुराने जित्ते कोशन से वो देंगे और उसके बाद जो बचे वे कोशन है वो भी कराएंगे आपको पूरा एक्स्प्लेइन वीडियो होने वाला है तो वीडियो में अंतक बने रहेंगे चैनल में पहली बार जुड़े है तो चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा देखे कोशन आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है पहला कोशन है गांधी सागरबान किस नदी पर इस्थित है इसके ऑप्षन आपको दिखाई दे रहोंगे गंगा चंबल नदी है आपका सतलज है और आपका चिनाब नदी है तो देखेगा इसका सही आंसर हो जाएगा गांधी सागरबान जो की मद्ध प्रदेश में इस्थित है और ये ऑप्षन नमबर बी चं इसे भी बन सकता है कि चंबल नदी कौन से प्रदेश में है तो आपको आंसर लेना है मद्ध प्रदेश आगे देखेगा कोडारबान इस्थित है असम चत्तिजगर्ड मिजोरम और आपका तमिलनाडू इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्षन नमबर बी चत्तिजगर्ड महा दूसरा नाम है सहीद वीर नरायान सी बान देखेगा कोश्चन ऐसे भी आपको पूछा जा सकता है सहीद वीर नरायान सी बान के नाम से इसको जाना जाता है जैसे गंगरेल बान को जाना जाता है रवी संकर जलासाई के नाम से क्लियर नेक्ट कोश्चन किसी राष्ट के ल इसका सबसे बेटर आंसर हो जाएगा अर्थववस्था यदि किसी राष्ट का अर्थववस्था मजबूत है तो वहाँ के लोगों को सुरक्षा दे सकेंगे और सुरक्षा देंगे तभी उनका स्वास्त और सिख्षा हो पाएगा तो कुल मिला के आंसर नंबर एही आपका सही लग रहा है अर्थववस्था चलिए आगे देखेगा 36 गर से लोगसभा में सांसदों की संख्या जिसका सही आंसर रहेगा ऑप्षन नंबर सी ग्यारा चुकि अभी लोगसभा चुनाओ जारी है तो मान के चलिए कि 100% यहां से कुष्टन तो हो नहीं है चाहे 36 गर से पूछे चाहे ओवरॉल इंडिया से पूछे आपको लोगसभा में सीटों की संख्या या और दूसरे प्रकार के प्रस्ट जैसे हमने कई वीडियो में आपको बताए है ऐसे भी कुष्टन आपको पूछे जा सकते हैं वहीं यदि बात करें 36 गर के राज्य सबा सीट की तो वो है पांच और 36 गर विधान सबा सीटों की संख्या है नब्बे चुकि अभी नया गॉर्मेंट बना है तो उसमें जितने भी कैबिनेट में मंत्री है चाय सिक्षा मंत्री हो, खेल मंत्री हो, मुख्य मंत्री हो, जितने भी मंत्री है उन सभी का नाम आप अच्छे से याद कर लेंगे वहां से भी इस बार कुष्टन हो नहीं है चुकि उसका वीडियो हम अलेडी बना चुके हैं तो प्लेलिस्ट से आप देख सकते हैं, छत्यर समानिक्यान से नैक्ष्ट कुष्टन देखेगा सविधान हमें मुलभूत अधिकार प्रदान करती है तो ऑप्षन आप देखेगा जिसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्षन नमबर बी छै इसे मौलिक अधिकार भी कहते हैं, भी ध्यार रखेगा जो मुलभूत अधिकार के हम बात कर रहे है यही हमारे लिए मौलिक अधिकार भी है जैसे आप जानते होंगे इसको समानता का अधिकार सुतनतता का अधिकार सुसन के विरुद्ध अधिकार धार्मिक सुतंतता का अधिकार संस्किती और सिक्षा साथी आपका सवेधानिक उप्चारों का अधिकार यह आपके टोटल 6 मौलिक अधिकार है जो की बेहद इन्पोटेंट है नेक्स्ट कुश्चन है विश्व प्रशिद्ध सियू मंदिर 36 गड़ में कहां इस सित है जिसका सही आंसर जाएगा उप्चनमबर C सिर्पूर सियू मंदिर की बात हुई है और जैसे आप देख रहे हैं उप्चनमबर A तो यहाँ जो है आपका बारसूर लिखा है 32 मंदिर जो की सियू मंदिर है रतनपूर में महमाया मंदिर है और सिर्पूर में आपका गंधेश्वर महादेव मंदिर जो की हमारा सियू मंदिर है तो सही आंसर जो है उप्चनमबर C लेना है आपको नेक्स्ट है आपका करो या मरो का नारा किस ने दिया था तो सारे option आप चेक करिएगा सही answer रोजाएग option number D महात्मा गांधी सुभाच अंद्रबोज देखिया option में लिखा है तो इन्होंने एक नारा दिया था तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हें अजादी दूँगा और बाल गंगधर तिलक जी है तो उन्होंने एक नारा दिया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध दिकार है और मैं इसे ले कर रहूँगा साथी अब्दुल कलाम जी का भी नाम है तो भारत की मिसाइल मैं के नाम से जाने जाते हैं तो इस प्रकार मैंने सारे option आपको deal कर दिया है कहीं से भी question आएगा तो आपसे बनेगा इसलिए सारे option में deal करते जा रहा हूँ चली अगला देखेगा 2019 प्रयास में आपको question पुछा गया था निम्न में से कौन सी जोड़ी गलत है जबी भी गलत है बोलेगा तुरन नीचे आपको क्या करना है गलत में अंडर लाइन कर देना है तभी आप अच्छे से कर पाएंगे कई बार क्या होता है गलत को हम भूल जाते हैं और सही में करके आ जाते हैं चले देखते हैं कौन सा अला गलत है तो पाली एक भासा है तो बिलकुल सही है कबरा पहडी जो कि रैगण में है बिल्कुल सही है महंत घासिदा संग्राले रैपुर में है ये भी सही है लश्मन मंदिर बिलासपूर ये रौंग है ये आपका सही आंसर हो जाएगा चुकि लश्मन मंदिर जो है वो सिर्पूर में है अभी अभी मैं पिछले question में बता रहा था आपको सिर्पूर के बारे में next देखेगा सिंदु घाटी सभ्यता का बंदरगा सहर किसे कहते हैं इसका सही answer हो जाएगा option number ए लो थल यह आपका सिंदु घाटी सभ्यता का बंदरगा सहर है साथी option को और देखेगा मैं deal कर देता हूँ मोहन जो दाडो दिया है तो यहां कुछ नर्तकी की मुर्ती मिला है ध्या रखेगा हडपा में तामबे की इका गाड़ी यहां से question होता है कि तामबे की इका गाड़ी कहां से प्राप्ट हुआ है साथी आपका काली बंगा काली बंगा से आपको याद रखना है काली चूड़ी साथी अगनी कुंड और जूता हुआ खेट यह सब काली बंगा से हमको प्राप्ट हुआ है तो option से भी अगर question बनाएंगे तो easily हम कर पाएंगे इतना confidence है और आप सभी क्या करेंगे इसको नोर्स बना लेंगे ताकि option से यदि आता है कोई भी प्रस्णा आता है तो आपसे easily बन जाए चले next question देखते है आरे किस धातू से परचित थे सोना तामबा पीतल और लोहा तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D लोहा आरे जो है वो लोहा से परचित थे अब यहीं देखे option में आपको पीतल भी दिखाई दे रहे है तो मिस्र धातू जो बनता है तामबा और जिंग इससे ये पीतल बनाया जाता है धार रखेगा कभी कभी question आ जाता है पीतल मिस्र धातू है तो किन किन तत्तों से मिलकर बना है तो तामबा और जिंग इसका correct answer होगा साथ ही यदि आप सिंदु घाटी के लोगों के बारे में जानते होंगे तो सिंदु घाटी के जो लोग हैं उनको लोहे के बारे में उनका कोई परचित नहीं था उनको मतलब लोहे के बारे में नहीं जानते थे परचित नहीं तो ऐसे भी question आता है कई बार कि सिंदु घाटी के लोग इन में से परचित नहीं है और option देदेगा आपको सुना तामबा पीतल लोहा तो आपको answer लेना है लोहा चले next देखते हैं महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उबदेश कहां दिया तो इसका सही answer हो जाएगा option number B सारनात चूकि option में और कुछ चीज़े हैं जो बताना बहुत अनिवार है क्योंकि वहां से भी question होते हैं जैसे option number A देखेगा आप कुसी नगर तो यहां महात्मा बुद्ध जी का मृत् देखें बोध गया में ग्यान की प्राप्ति हुई और यहां एक people पेड के नीचे जिसे हम बॉधी विर्ख्षे कहते हैं जो पीपल का पेड municipality है उसे बुद्ध कर नाम से जाना जाता है उवहीं ग्यान की प्राप्ति हुई थी महात्मा बुद्द को कि कि तो महात्मा दुर्ग जीले के नकपुरा गाउ में मंदिर है तो कौन से तिर्थंकर के मंदिर है वहाँ यह आपको चुनाओ करना है option आपको दिया गया है सही answer जाएगा option number C 23 जो की पार सनात करके जो तिर्थंकर थे उनका मंदिर दुर्ग जीले के नकपुरा गाउ में इस्थित है साथी इसमें और कुशन आपको पूछ सकता है कि पहला जो तिर्थंकर है जैन धर्म में वो कौन थे तो रिशब देव आपको आंसर लेना है साथी अगर 24 पुछेगा तो महाविर्ष्वामी जो की लाष्ट है आखरी है 24 तिर्थंकर के नाम से महाविर्ष्वामी को आपको आंसर लेना है चलिए अगला कुशन देखेगा अंकोर वाट मंदिर किस इस्थान में है जिसके ऑप्षन आपको दिखाई दे रहे हैं इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्षन नमबर C कमबोडिया जहां भगवान विश्णू का मंदिर है और ये दुनिया का आठवा अजूबा बना हुआ ह ये भी आपको ध्यान में रखना है कुशन आ सकता है दुनिया का आठवा अजूबा कौन सा तो एक कमबोडिया का मंदिर है भगवान विश्णू जी का है और यह दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है ये भी आपको ध्यान रखना है चलि आगे देखते हैं हीतो लेकिन मेग दूट से जादा तर कुश्चन किया जाता है तो आप ध्यार रखेगा जाब ये मेग दूट सब्दा है तो आपको मान के चलना है कि उसका अंसर जो है काली दासी होगा उनकी रचना है ये चलि आगे देखते हैं पल्ला और राजाओं की राजधानी कहां थी त जो आपका हेंसोंग है इसे यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है और ये चीन से थे इसको भी आपको ध्यार रखना है दोनों आपको कुश्चन बन सकता है कि यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है तो हेंसोंग लेना है साथ ये कहां से थे तो चीन से थे दोन आपके प्रयास के एक्जाम में पूछा भी गया है, कोशन है, खालिस्तान दिनांग को समस्त पृत्वी में दिन वर रात की लंबाई एक समान होती है, जिसका सही आंसर हो जाएगा तेवी सितंबर, और एक चीज और मैं आपको इसमें डेटेल बता देता हूं, तेवी सितंब और 21 मार्च आपको ध्यान में रखना है, पूरे पृत्वी में दिन और रात की जो लंबाई है, वो एक समान होती है, इस दिन, तेवी सितंबर और 21 मार्च, बिल्कुल आपको लिख के रख लेना है, तेवी सितंबर और 21 मार्च को, चलिए आगे देखेगा, अगला कोशन ह खालिस्थान पठार विश्व का सबसे उंचा पठार है, तो इसका सही आंसर जाएगा तिब्बत, अब यह जो देश है, वो चीन के द्वारा कबजा कर लिया गया है, यहां के लोग अपनी जान बचा कर भारत आएं, और कुछ तिब्बती लोग 36 गड़ के मैन पाट, जो क कुछन दिखेगा, निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती, देखे, नहीं बुले, अंडरलाइन करिएगा नहीं, और फिर आप करेक्ट आंसर का चुनाओ करिएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा, अप्शन नमबर B, नर्मदा, चुक यह बंगाल क खाड़ी में नहीं गिरती, तो कहां गिरती, ऐसा पूछा तो, तो यह अरफ सागर में गिरती है, आपको ध्यान देना है, बाकि महानदी, गुदावरी, कृष्णा, यह सभी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, clear, next, वह जंगल, जो खारे पानी में फैला होता है, इसका सही इसका सांदार उधारन है, हरा, जो हम बात कर रहे हैं, कि वह जंगल जो खारे पानी में फैला होता है, तो इसके लिए सांदार उधारन है, पश्चिम मंगाल में जो हमारा सुंदरी वन है, हरा, जिसको अपन सुंदर वन डेल्टा में जो फैला हुआ है, हरा, यह आप एक् नमर भी मध्धप्रदेश तो नेक्स्ट है जगनात मंदिर कहां इस्थित है तो सही आंसर जाएगा उप्षनमर ए उडिशा चुकि यहां भगवान की मुर्ती लकडी से बनी हुई है इन्पोर्टेन तथ्य बतारों आपको मैं यहां जो भगवान की मुर्ती है वो लकडी से बनी हुई है और भगवान क्रिष्ण बड़े भीया बलराम और बहन सुभद्रा यह विराजमान है यहां धान रखेगा नेक्स्ट है दच्छेन आप्री का किस वर्स लोकतांत्रिक राष्ट बना बहुत इन्पोर्टेन कोशन है और यह इसका अंसर जाएगा 1994 में यह जो है लोकतांत्रिक राष्ट बना है साथी नेक्स्ट आप देखेगा पंचायत राज के इस्तर होते हैं तो पंचायत राज जो है वो निंतम आयू कितनी वर्स होनी चाहिए तो इसका आप आंसर हमें कमेंट्स के थ्रू बताएंगे साथ ही हमने अपने पुराने वीडियो में बताया था आपको कि प्रधान मंत्री बनना है लोग सभा चुनाव लड़ना है तो आपका निंतम जो वर्स है वो 25 वर्स होना चीए ठीक उसी से संबंधित ये प्रश्ण है कि सर्पंज बनना है तो आपको निंतम आयू कितना होना चीए चले आगे देखेगा कुष्टन आपका बंगाल का विभाजन कभ हुआ जिसका सही आंसर होगा उप्शन नमबर B 1905 इस समय भारत के जो वैसराय थे लाड करजन थे इसी से बंगाल इने जो है वो बंगाल का विभाजन कराया था धार रखेगे इसको क्योंकि कई बारा सा कुष्टन पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन के समय भारत के जो वैसराय थे वो कौन थे तो लाड करजन आपको आंसर लेना है नेक्स्ट देखेगा बिलाई श्चिल प्लांट की स्थापना कब हुआ तो यह 1905 में हुआ है उप्शन नमबर 10 करेक्ट आंसर फिर नेक्स्ट है जोम क्रिशी में बीज बोने की विधी को कहते हैं तो इसका सही आंसर हो जाएगा उप्शन नमबर ए बिखेरना एक्चल में जूम केती होती क्या है तो देखे कैसे बनता ही है जंगल को काटेंगे और काटकर जलाकर उसमें खेती की जाती है मतलब जंगल को पूरा साप कर दिया जाता है काटकर जलाकर और उस पर खेती की जाती है इसको कहते है जूम केती क्लियर, नेक्स्ट कुश्चन देखेगा, अब ये सारे कुश्चन आपको मैं 2020 में जो आये हैं, उसको बतारो, लाइन से बताते जा रहा था, 18, 19, 20 असे चल रहा है, चली, आगे देखे, भारत में मुंबई वा ठाने के बीच, चलने वाली पहली रेल गाड़ी कब चली, तो भी अठारा सो दिरपन में चला है, साथी, नेक्स्ट कुश्चन आपका, पांडी चेरी के संस्थापक हैं, तो आप्चन नमबर ए, फ्रांसिस मॉर्टीन, फिर नेक्स्ट कुश्चन है, असहयोग आंदोलन प्रारंब हुआ, असहयोग आंदोलन के बारे में जभी भी बात आती है, तो इसका नेत्वित्य करता थे महत्मा गांधी जी, और ये 1 अगस्ट 1920 में प्रारंब हुआ, साथी, जो बहुत फेमा से कांड है, चौरा-चौरी हत्या कांड, इसके बाद 12 फरवरी 1922 को आसहयोग आंदोलन समाप्त हो गया, तो कुश्चन अभी प्रारंब से अगर समाप्ती की बाद की जाए, तो 12 फरवरी 1922, दोनों फैक्ट आपको याद रखना है, नेक्स्ट है, चत्यस गड़ में पत्रकारिता का जनक किसे माना जाता है, जिसका सही उत्तर हो जाएगा, उप्शन मेरे, पंडित माधा और आव सप्रे, साथी यहाँ, एक और लोकसभा छेत्रों की शंख्या है, तो उप्शन नमर सी 11 है, देखिए मैंने लोकसभा के बारे में आपको बताया कि इससे कुश्चन होना ही है, बहुत अच्छे से आप प्रप्रेशन कर लेंगे, नेक्स्ट है, प्राथना समाज के संस्थापक है, तो इसका संस्थापक है आपको अप्शन मर बी, महादेव गोविंद रनाडे, और साथी एक नाम और है, जो कि अप्शन में तो नहीं दिया है, लेकिन आप याद रखेंगे, नोट करके रखेंगे, आत्माराम पांडूरंग, ये भी इनके संस्तापक में माने जाते हैं, महादेव गोविंद रना सूचना के अधिकार से कोई ना कोई कुश्टन बनता ही है, तो उसको थोड़ा डिटेल आप अध्धन कर लेंगे, सोसल साइंस के बुक से, चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन राष्टपती द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता, देखे फिर से नहीं बोला है, ध्यां रखेगा, राज्य के राज्यपाल ये तो नियुक्त किये जाते हैं, मुख्य चुनाओ आयुक्त ये भी किये जाते हैं, मुख्य मंत्री नहीं किये जाते हैं, वो कि मुख्य मंत्री का जो नियुक्ती है, वो राज्यपाल के द्वारा होता है, ना कि राष्टपती, तो यह आपका सही आंसर हो जाएगा option number C, मुख्य मंत्री next question है सुनहरा रेशा है जिसका सही आंसर हो जाएगा option number E, पट्चसन इस सारे question हम पहले भी करा चुके आपको यदि आपने हमारा detail वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देख लिजेगा चले next question कब और किन राज्यों के बीच पंच सील हस्ताक्षर की गई तो देखेगा बहुत सांदार question है 29 मैं 1954 यह आपको correct answer लेना इसमें असल में 29 अप्रेल 1954 है यह इसी समय भारत में चलता था हिंदी चीनी भाई भाई और 1962 में चीन ने भारत पर हमला कर दिया अब चीन के बारे में तो आप जानते हैं चाइना माल चला तो ठीक नहीं तो फिर तो पहले दिन में खराब हो जाएगा तो चीन का इस्तिती ऐसा ही है भरुसे के लायक है भी नहीं है चले अगला question करते हैं question है हैदर अली कहा कशा सक था तो सही answer जाएक option number मैसूर अच्छा हैदर अली के संदर में चीज और पूछा जा सकते है आपको कि हैदर अली का बेटा ये थे टीपू सुल्तान जहां रखेगा कई लोगों कोई पता नहीं होता है इसलिए बता दिया next सविधान के किस अधिकार के तहत अल्पसंख्यक अपने धर्मेवं भासा से संबंधित विद्यालय महाविद्यालय और विश्विद्यालय खोल सकते हैं इसका सही answer जाएगा option number D सिक्छा और सांस्कृतिक का अधिकार clear आगे देखेगा हजरत महल संबंधित है तो इसका सही answer जाएगा option number C लखनाव देखे हजरत महल इसका पूरा नाम है अपना बेगम हजरत महल जो की रानी थी 1857 की क्रांती में British East India Company के खिलाब विद्रो हुआ था और लखलाव से इसका क्या किया गया था तो ये संबंधित किस से है तो लखनाव से है आगे देखेगा किसान परिवार की जरूरतों को पूरा करने के लिए किस प्रकार की खेति की जाती है इसका बहुत सिंपल सा answer option number B निर्वाह क्रिशी मतलब केवल खाने के लिए फशल पैदा करना खाना है और जीना है बस साथी option number C आप देखेगा व्यावसाइक खेती दिया है इसका मतलब होता है खाने वाब बेचने के लिए हम पैदा करेंगे जो भी फशल पैदा करते हैं वो ये व्यावसाइक खेती कहलाती है सो उस समय जीवन निर्वहन करने के लिए निर्वाह क्रिशी किया जाता था किवल खाने के लिए फशल पैदा किया जाता था clear? next Muslim link की स्थापना हुई तो इसका सही आंसर होगा 1906 next question है आप प्रवाशन का अर्थ है तो simple सा ये तो जब व्यक्ति देश को सोड़ कर चला जाता है option मर्भी स्करेक्ट आंसर next है UNO में 27 सदस्यों की शंख्या है बहुत अच्छा question है देखेगा UNO एक्च्वल में होता क्या है UNO जो है वो आपका होता है United Nation Organization इसके total 5 27 सदस्ये है जो की सुरक्षा परिशद में जिसको सामिल किया गया है अमेरिका है ब्रेटेन है चाइना है रशिया है और आपका फ्रांस है सयुक्त रास संग दिवस कब मनाया जाता है या आप हमें कमेंट्स करके बताएंगे बहुत बार ये question किया गया है एक्जाम में सयुक्त रास संग दिवस कब मनाया जाता है चली आगला question देखेगा उद्योग किसके अंतरगत आता है बहुत सांदार question है प्रात्मिक छेत्र, द्वित्याग, त्रित्याग या इन मेंसे कोई नहीं तो देखेगे जो उद्योग है वो आता है आपका द्वित्याग छेत्र में चुकि प्रात्मिक छेत्र में आपका आता है क्रशी द्वित्याग छेत्र में आजाएगा आपका उद्योग धन्दे और त्रित्याग छेत्र में आता है आपका सेवा छेत्र जिसको हम बोलते हैं जैसे डॉक्टर, इंजिनियर, सिक्षक ये सबी चलिए अगला कुशन देखते हैं बहुत सांदार कुशन है अंगूर की खेती को कहा जाता है तो इसका सही आंसर जाएगा वीटी कल्चर ये कुशन एक्जाम में पूछा गया है और इस वीडियो में मैं जिता कुशन आपको खरार हो सारे कुशन प्रिवेसर कुशन पेपर में आपको मिल राएंगे पूरा एक्स्प्लेइन वीडियो इसलिए दे रहो ताकि ऑप्शन से भी अगर कुशन नया बनाएगा तो भी आपसे बनेगा चलिए इसमें समस्त्यापन एग्री कल्चर जो है वो फशल पादन आपका सेरी कल्चर जो है वो रेशम कीट पालन कोसा आप जानते होंगे और आपका पीसी कल्चर जो है वो मचली पालन इससे संबंधित है वहीं जो हमारा अभी का कुश्चन था अंगूर की खेती वो है आपका वेटी कल्चर क्लियर नेक्स्ट है कौन सा कर सरकार को प्रत्यक्ष रूप से दिया जाता है जिसका सहीं आंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबरे आएकर जिसको हम इनकर्ण टैक्स के नाम से जानते हैं इंग्लिश में वहीं GST से भी कुश्चन हो सकता है GST का फूल फाम होता है Goods and Service Tax वस्तु एवम सेवा कर और ये एक आप्रत्यक्ष कर है GST कब लाग हुआ ऐसा भी question कर सकता है तो ये 1 जुलाई सन 2017 को लाग हुआ है तो इस प्रकार हमने social क्या पहला part समाप्त कर लिया है बहुत जल्द मैं दूसरा part भी upload कर दूँगा दोनों आप देखेगा पूरे question आपको मिल लाएंगे आज तक जित्ता question भी प्रयास में पूछा गया है So thank you so much for listening and watching my video